हिंदी के परीक्षा में बस कुछ ही पलों का इंतजार अब शेष रह गया है। कुछ ही पलों के बाद आप सभी स्टूडेंट अपने अपने परीक्षा दे रहे होंगे, लेकिन अगर आप लोग अभी परीक्षा देने के लिए नहीं गए हैं, अभी आप लोग परीक्षा हॉल के बाहर हैं, आपके पास कुछ समय है, तो इस वीडियो को आप लोग पूरा जरूर देख लीजिए, क्योंकि इस वीडियो में हम आपको बता रहे हैं सब्जेक्टिव guess question. क्योंकि हम जानते हैं कि ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन का तैयारी तो आप लोग भली भांति कर लिए हैं, ऑब्जेक्टिव में अब कहीं किसी प्रकार का कोई दिक्कत नहीं है, तो सब्जेक्टिव में भी दिक्कत नहीं होगा, क्योंकि आधा तो सब्जेक्टिव ही पूछता है, तो सब्जेक्टिव आपका इस वीडियो से कंप्लीट हो जाएगा। जो भी क्वेश्चन बताएंगे यह viral guess question होगा। इस वीडियो को देखने के बाद सब्जेक्टिव का कोई दूसरा वीडियो आपको देखने का जरूरत नहीं पड़ेगा। तो चलिए हम शुरू करते हैं। तो सबसे पहले नंबर क्वेश्चन की तरफ बढ़ेंगे, लेकिन इसके पहले जो भी स्टूडेंट चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ताकि आगे के हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो चलिए सबसे पहला नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि जातिवाद के पोषक उसके पक्ष में क्या तर्क देते हैं। देखिए हम ज्यादा तो नहीं समझाएंगे, लेकिन इतना जरूर समझा देंगे कि आपको जरूर समझ में आ जाएगा। चलिए हम लोग जल्दी जल्दी में देखेंगे, क्योंकि कुछ ज्यादा क्वेश्चन देखेंगे। जातिवाद के पोषक उसके पक्ष में क्या तर्क देते हैं? तो जातिवाद के पोषक उसके पक्ष में तर्क देते हैं कि आधुनिक सभ्य समाज कार्य कुशलता के लिए श्रम विभाजन को आवश्यक मानता है। चूंकि जाति प्रथा भी श्रम विभाजन का ही दूसरा रूप है, इसलिए इसमें कोई बुराई नहीं है। कार्य कुशलता के लिए श्रम विभाजन, इतना आप लोग ध्यान से पहले देख लीजिए। कार्य कुशलता के लिए श्रम विभाजन यानी कि कार्य कुशलता के आधार पर श्रम विभाजन होना चाहिए, ऐसा नहीं कि जाति प्रथा के आधार पर श्रम, श्रम विभाजन होना चाहिए। पहले क्या होता था कि जाति प्रथा के आधार पर श्रम विभाजन होता था, यानी कि जो लोहार है वह लोहा का काम करेगा, जो बढ़ई है वह लकड़ी का काम करेगा। इस प्रकार से जाति के आधार पर श्रम को यानी कि काम को बांट दिया गया था। लेकिन अब ऐसा नहीं है, कार्य कुशलता के आधार पर श्रम विभाजन को बांटा जाना चाहिए, ऐसा भीमराव अंबेडकर का कहना है। यानी कि कार्य कुशलता, जो भी आदमी जिस काम को करने में निपुण है उसे वही काम दिया जाए। तो पहला नंबर क्वेश्चन यही कह रहा है कि जातिवाद के पोषक उसके पक्ष में तर्क देते हैं कि आधुनिक सभ्य समाज कार्य कुशलता के लिए श्रम विभाजन को आवश्यक मानता है, चूंकि जाति प्रथा भी श्रम विभाजन का ही दूसरा रूप है, इसलिए इसमें कोई बुराई नहीं है। चलिए दूसरा नंबर क्वेश्चन, लेखक की दृष्टि में सच्चे भारत के दर्शन कहाँ हो सकते हैं और क्यों? तो इसका जवाब हम लोग लिखेंगे कि लेखक की दृष्टि में सच्चे भारत के दर्शन गांव में हो सकते हैं, क्योंकि गांव के लोग एकदम सादा जीवन जीना चाहता है। गांव में परिवेश और हवा भी शुद्ध रूप से मिलते हैं। देखते हैं शहर आजकल कितना ज़्यादा प्रदूषित हो गया है, लेकिन अभी भी अगर आप लोग गांव में जाते हैं तो वहाँ स्वच्छ वातावरण मिलता है, बिल्कुल शुद्ध हवा मिलता है। ऐसे भी एक कहावत आप लोग जानते होंगे कि शहर का दवा और देहात का हवा दोनों बराबर होता है। यानी कि जो शहर में जो दवा आप लोग खा करके अगर रोग को ठीक करते हैं ना, तो देहात में यानी कि गाँव में हवा से ही ठीक हो जाएगा, क्योंकि वहाँ पर हवा बहुत ज़्यादा शुद्ध होता है। तो गाँव में ही भारत की आत्मा निवास करती है, अतः हम कह सकते हैं कि सच्चे भारत के दर्शन गांव में ही होता है। तो दूसरा नंबर क्वेश्चन भी आप लोग भली भांति समझ गए होंगे। आपके परीक्षा में बहुत कम समय है, इसलिए हम थोड़ा सा जल्दी जल्दी में देख रहे हैं, नहीं तो अगर समय रहता तो हम आपको बहुत ही बेहतरीन तरीके से समझाते इसको। चलिए तीसरा नंबर क्वेश्चन, रगम्पा कौन था और वह मगम्मा से क्या चाहता था? जो भी क्वेश्चन बता रहे हैं ना, बिल्कुल इसी तरीके से आंसर लिखिएगा और बिल्कुल यही वाला क्वेश्चन आपके परीक्षा में पूछा जाएगा। इसमें से बहुत सारा क्वेश्चन। चलिए तीसरा नंबर क्वेश्चन, रगम्पा कौन था और वह मगम्मा से क्या चाहता था? तो रगम्पा गांव का ही एक आवारा और जुआरी लड़का था। वह धन के लोभ में दही बेचकर आते समय मगम्मा के साथ छेड़छाड़ किया करता था और उससे पैसे भी ठग लेना चाहता था। इतना ही नहीं, वह मगम्मा को अनाथ समझ करके उसकी इज्जत भी लूटना चाहता था। तो रगम्पा के बारे में आप लोग हिंदी के, के हिंदी के किताब में पढ़े होंगे कि वह एक आवारा लड़का था, जुआरी लड़का था और वह धन के लोभ में जब डेली मगम्मा दही बेच करके लौटते रहती थी, मतलब कि जब दही बेच करके आती थी तो वह उससे पैसा ठग लेना चाहता था और इतना ही नहीं, वह उसका इज्जत भी लूटना चाहता था। तो तीसरा नंबर क्वेश्चन भी आप लोग समझ गए। चलिए चौथा नंबर क्वेश्चन, माँ मंगू को अस्पताल में क्यों नहीं भर्ती कराना चाहती थी? माँ यानी कि मंगू की माँ मंगू को अस्पताल में क्यों नहीं भर्ती कराना चाहती थी? तो इसका जवाब होगा कि माँ समझती थी कि मैं माँ होकर के सेवा नहीं कर सकती तो अस्पताल वाले क्या खाक सेवा करेंगे, अस्पताल में उसे प्यार से कौन खिलाएगा, उसे नित्य क्रियाक्रम कौन कराएगा, यानी कि ना तो वहां पर कोई खिलाने पिलाने वाला रहेगा। अगर मान लिया जाए कि उसे उसे बाथरूम जाना है तो कौन बाथरूम लेकर के जाएगा भाई, यानी कि उसे नित्य क्रियाक्रम भी कौन कराएगा, गीला बिछावन कौन बदलेगा और साथ में कौन सुलाएगा। यही सब बातें को सोच करके माँ अपनी पुत्री को अस्पताल में भर्ती कराना नहीं चाहती है। यानी कि मंगू की माँ सोचती है कि हम माँ होकर के जब उसका अच्छे से ख्याल नहीं रख सकते हैं तो फिर अस्पताल वाले उसका ख्याल क्या रखेंगे, उसको क्या ममता है। तो यही तो यही सब बात को सोच करके माँ मंगू को अस्पताल में भर्ती कराना नहीं चाहती थी। चलिए पांचवा नंबर क्वेश्चन हम लोग देखेंगे कि मनुष्य की छायाएं कहाँ और क्यों पड़ती है। पांचवा नंबर क्वेश्चन, तो लिखेंगे कि मनुष्य की छायाएं झुलसे हुए पत्थरें और उजड़ी हुई सड़कों के फर्श पर पड़ी हुई है। मनुष्य की छायाएं हिरोशिमा की धरती पर दिशाहीन होकर के पड़ी हुई है। इस भयानक विस्फोट में जो जहां थे वहीं उनकी लाश गिर करके सट गई, वहीं सटी हुई लाश अमिट छाया के रूप में प्रदर्शित हुई है। तो पांचवा का सही जवाब आप लोग एकदम कंठस्थ याद कर लीजिएगा, तो बिल्कुल अच्छे तरीके से आप लोग समझ गए होंगे कि मनुष्य की छायाएं झुलसे हुए पत्थरों और उजड़ी हुई सड़कों के फर्श पर पड़ी हुई है, क्योंकि जब बम का विस्फोट हुआ था तो जो व्यक्ति जहां पर था उसका वहीं पे चेथड़ा उड़ गया था और उसका मांस का जो छोटा छोटा जो टुकड़ा होता है वहीं जो सड़क का जो फर्श होता है उसी पर सट गया था। तो तीसरा नंबर क्वेश्चन आप लोग समझ गए होंगे। चलिए अब चौथा सॉरी यहाँ पर पांचवा नंबर क्वेश्चन था, अब छठा नंबर क्वेश्चन, बढ़ते नाखून द्वारा प्रकृति मनुष्य को क्या याद दिलाती है? बढ़ते नाखून द्वारा जो प्रकृति है वह मनुष्य को क्या याद दिलाती है? तो इसका जवाब होगा कि बढ़ते नाखून द्वारा प्रकृति मनुष्य को यह याद दिलाती रहती है कि तुम अब भी पशु हो और उन्हीं के तरह आचरण करने वाले हो। तुम इतने सभ्य हो गए हो, लेकिन फिर भी तुम जो है वह जानवरों की तरह, यानी कि जो पशु होता है उसी की तरह हिंसक और विवेकहीन हो। तो बढ़ते हुए नाखून के द्वारा ना प्रकृति मनुष्य को यही याद दिलाना चाहते हैं कि तुम अब भी आदि मानव हो, जिस तरीके से पहले शिकार करते थे, खाते थे, तुम तुम हिंसक थे, तुम्हारे पास विवेक नहीं था, अभी भी तुम उसी तरह का हो, उसमें कोई बदलाव नहीं आया है। चलिए उसके बाद सातवां नंबर क्वेश्चन देखेंगे कि परंपरा का ज्ञान किनके लिए सबसे ज़्यादा आवश्यक है और क्यों है। तो इसका जवाब क्या होगा? इसका जवाब लिखेंगे कि जो लोग साहित्य में युग परिवर्तन करना चाहते हैं या क्रांतिकारी साहित्य रचना चाहते हैं, उनके लिए साहित्य की परंपरा का ज्ञान आवश्यक है, क्योंकि साहित्य की परंपरा से प्रगतिशील आलोचना का ज्ञान होता है, जिससे साहित्य की धारा को मोड़ करके नए प्रगतिशील साहित्य का निर्माण किया जा सकता है। तो सातवां नंबर क्वेश्चन का आंसर आप लोग एकदम कंठस्थ याद कर लीजिएगा कि जो लोग साहित्य में युग परिवर्तन करना चाहते हैं या क्रांतिकारी साहित्य रचना चाहते हैं, उनके लिए साहित्य की परंपरा का ज्ञान आवश्यक है, क्योंकि साहित्य की परंपरा से प्रगतिशील आलोचना का ज्ञान होता है। चलिए आठवां नंबर क्वेश्चन, शंभू महाराज के साथ बिरजू महाराज के संबंध पर प्रकाश डालिए, यानी कि शंभू महाराज के साथ बिरजू महाराज का संबंध कैसा था? तो इसका जवाब होगा कि शंभू महाराज के साथ बिरजू महाराज बचपन में नाचा करते थे। ठीक है, शंभू महाराज के साथ बिरजू महाराज बचपन में नाचा करते थे। आगे भारतीय कला केंद्र में उनका साथ मिला, यानी कि जब बचपन से ही उनके साथ नाचा करते थे तो उन्हें आगे चल करके भारतीय कला केंद्र में उनका भी साथ मिला और शंभू महाराज के साथ सहायक रह करके कला के क्षेत्र में विकास किया। शंभू महाराज उनके चाचा थे। बिरजू महाराज शंभू महाराज के कौन थे? तो चाचा थे। और बचपन से महाराज जी को उनका मार्गदर्शन मिला, यानी कि बचपन से ही वह अपने भतीजे को यानी कि बिरजू महाराज को मार्गदर्शन देते रहे, यानी कि सही राह दिखाते रहे। तो उम्मीद करते हैं कि यहाँ पर आठवां नंबर क्वेश्चन भी आप लोग समझ गए होंगे। चलिए नौवां नंबर क्वेश्चन, बहुत ही आसान आसान प्रश्न है, बस आप लोग ध्यान से समझ लीजिए। पूरे प्रश्न को जाकर के, पूरे उत्तर को जाकर के आप लोग परीक्षा में लिख दीजिएगा, कहीं कोई दिक्कत नहीं होगा। चलिए नौवां नंबर क्वेश्चन, कवि भारत माता को गीता प्रकाशनी मानकर भी ज्ञान मूढ़ क्यों कहता है? कवि भारत को कहते हैं कि गीता प्रकाशनी है, लेकिन गीता प्रकाशनी मानकर भी कहते हैं कि ज्ञान मूढ़ है, ऐसा क्यों? तो इसका जवाब होगा कि भारत सत्य, अहिंसा, मानवता, सहिष्णुता आदि का पाठ सारे विश्व को पढ़ाता था, किंतु आज इस क्षितिज पर अज्ञानता की प्रकाष्ठा चारों तरफ फैल गई है। मुखमंडल सदा सुशोभित रहने वाली भारत माता के चित्र धूमिल हो गए हैं, धरती आकाश आदि सभी इसके प्रभाव से ग्रसित हो गए हैं। अतः कवि भारत माता को गीता प्रकाशनी मानकर भी ज्ञान मूढ़ कहते हैं? इसका जवाब बहुत ही ज़्यादा सिंपल है, बस आप लोग थोड़ा सा ध्यान से समझिएगा, बहुत ही जबल, बहुत ही जल्दी याद हो जाएगा, क्योंकि परीक्षा का समय है और आप लोगों को जब हार्ड लैंग्वेज देंगे तो याद नहीं होगा, इसलिए बहुत ही ज़्यादा सिंपल लैंग्वेज में बता रहे हैं, इसी लैंग्वेज में आपको जा करके भी लिखना है, ठीक है। गीता प्रकाशनी मानकर भी ज्ञान मूढ़ क्यों कहता है? तो क्योंकि भारत सत्य, अहिंसा, मानवता, सहिष्णुता आदि का पाठ सारे विश्व को पढ़ाता था, किंतु आज इस क्षितिज पर अज्ञानता की प्रकाष्ठा चारों तरफ फैल गई है। मुखमंडल सदा सुशोभित रहने वाली, यानी कि भारत माता का मुखमंडल हमेशा सुशोभित रहता था, तो हमेशा मुखमंडल पर सुशोभित रहने वाली भारत माता के चित्र धूमिल हो गए हैं, यानी कि धूल धूसरित हो गए हैं। धरती, आकाश आदि सभी इसके प्रभाव से ग्रसित हो गए हैं। अतः कभी भारत माता को गीता प्रकाशनी मानकर भी ज्ञानमूढ़ कहता है। तो यह वाला क्वेश्चन भी आप लोग जरूर याद करके जाइएगा। चलिए दसवां नंबर क्वेश्चन, नागरी को देवनागरी क्यों कहते हैं, लेखक इस संबंध में क्या बताता है? तो दसवां नंबर क्वेश्चन आप लोग ध्यान रखिएगा कि कह रहा है कि पादता दित्कम, ध्यान रखिएगा, पादता दित्कम नामक एक नाटक से यह जानकारी मिलती है कि पटना पटना को नगर कहते थे, ठीक है, पटना को नगर कहते थे। हम यह भी जानते हैं कि उत्तर भारत की एक विशेष एक विशेष शैली को नागर शैली कहते हैं, अतः नागर या नागरी शब्द उत्तर भारत के किसी बड़े नगर से संबंध रखता है। और दूसरा, चंद्रगुप्त द्वितीय विक्रमादित्य का व्यक्तिगत नाम देव था, ध्यान रखिएगा, चंद्रगुप्त द्वितीय जिसको कि विक्रमादित्य भी बोलते थे, उसका व्यक्तिगत नाम यानी कि बोलचाल के भाषा में उसको देव कहते थे, तो देव यहाँ से आ गया और नागरी यहाँ से आ गया, तो इसलिए दोनों को मिला करके देवनागरी बना दिया गया। तो उम्मीद करते हैं कि नागरी को देवनागरी क्यों कहा जाता है आप लोग समझ गए होंगे, ठीक है। यहाँ पर सबसे पहला देव, देव कहाँ से आया? तो चंद्रगुप्त द्वितीय के जो जो मतलब कि बोलचाल भाषा में जो नाम होता है ना, वह क्या था? देव था। और नागर शैली जो होता था वह एक उत्तर भारत की एक विशेष शैली होता था जिसको नागर शैली बोलते थे। तो नागर शब्द यहाँ से आ गया और देव यहाँ से आ गया, तो देवनागरी बन गया। तो दसवां नंबर क्वेश्चन भी बहुत आसान है, आप लोग समझ गए होंगे। चलिए ग्यारह नंबर क्वेश्चन, शिक्षा का ध्येय गांधी जी क्या मानते थे और क्यों? शिक्षा का ध्येय गांधी जी क्या मानते थे और क्यों? तो गांधी जी व्यक्ति के चरित्र निर्माण को ही शिक्षा का ध्येय मानते थे। ध्यान रखिएगा, गांधी जी व्यक्ति के चरित्र निर्माण को ही शिक्षा का ध्येय मानते थे और साहस, बल, सदाचार और बड़े लक्ष्य के लिए काम करना ही चरित्र निर्माण है और यह साक्षरता से ज़्यादा महत्वपूर्ण है। तो शिक्षा का ध्येय गांधी जी मूल रूप से चरित्र निर्माण को ही मानते थे। तो ग्यारह नंबर क्वेश्चन भली भांति आप लोग समझ गए होंगे। अब चलिए अगला नंबर क्वेश्चन देखेंगे जो कि व्याकरण से क्वेश्चन है कि वचन किसे कहते हैं। तो बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, हर हाल में पूछेगा, आप लोग ध्यान रखिएगा कि संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण और क्रिया के जिस रूप से संख्या का बोध होता हो उसे वचन कहते हैं। किस चीज का बोध होता हो? तो संख्या का बोध होता हो। संख्या यानी एक वचन और बहुवचन। एक वचन जिससे एक का बोध हो, बहुवचन जिससे अनेकों का बोध हो। तो ध्यान रखिएगा वचन किसे कहते हैं, इसके कितने भेद होते हैं। दो भेद होते हैं हिंदी में, ऑब्जेक्टिव में भी पूछेगा कि वचन, हिंदी में वचन के कितने भेद होते हैं, तो दो भेद होते हैं, एक वचन और द्विवचन। ऐसा नहीं कि संस्कृत वाला लगा दीजिएगा, एक वचन, द्विवचन और बहुवचन तीन भेद होता है, नहीं, हिंदी में दो ही भेद होता है, आप लोग ध्यान रखिएगा। चलिए तेरह नंबर क्वेश्चन, मगम्मा का अपनी बहू के साथ किस बात को लेकर के विवाद था? मगम्मा का अपनी बहू के साथ किस बात को लेकर के विवाद था? तो अपने पोते को लेकर के विवाद था। आप लोग ऑब्जेक्टिव में तो पढ़ ही चुके हैं, तो इसका जवाब हम लोग लिखेंगे कि मगम्मा का अपनी बहू के साथ अपने पोते को लेकर विवाद था। बहू पोते को कभी भी पीट दिया करती थी। जो बहू थी यानी कि जो उनकी पोते की माँ थी, वह अपने मतलब बेटे को जब कोई गलती करता होगा या फिर बिना गलती के भी हमेशा पीट दिया करती थी, और मगम्मा हमेशा उसे पीटने से मना करती थी। यानी कि मगम्मा बोलती थी कि हमारे पोते को मत पीटो, लेकिन उसकी माँ बार बार उसे पीट दिया करती थी, और इसी बात को लेकर के हमेशा दोनों में विवाद हो जाता था। तो तेरह नंबर क्वेश्चन बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है, आप लोग समझ गए होंगे। बस सिंपल लाइन में याद रखिएगा कि मगम्मा का अपनी बहू के साथ किस बात को लेकर विवाद था, तो अपने पोते को लेकर विवाद था। चलिए चौदह नंबर क्वेश्चन, भारत माता अपने ही घर में प्रवासिनी क्यों बनी हुई है? भारत माता अपने ही घर में प्रवासिनी क्यों बनी हुई है? तो इसका जवाब होगा कि भारत माता को अंग्रेजों ने गुलामी की जंजीरों में जकड़ रखा था। इस देश पर अंग्रेजी हुकूमत कायम थी, यहाँ की जनता का कोई अधिकार नहीं था। अपने घर में रहकर पराये आदेश को मानना व्यवस्था थी और परतंत्रता की बेड़ी में जकड़ी काल के कुचक्र में फंसी विवश भारत माता चुपचाप अपने पुत्रों पर किए गए अत्याचार को देख रही थी। यहाँ की धरती दूसरे के अधीन थी। आप सभी लोग जानते हैं कि अंग्रेज लोग यहाँ करके कब्जा किए हुए था, गुलाम बनाए हुए था। यानी कि यहाँ बोला जा रहा है कि भारत माता अपने घर में तो थी, यानी कि भारत में ही थी, लेकिन प्रवासिनी बनी हुई थी, यानी कि दूसरे के गुलामी में जी रही थी, क्योंकि बहुत ज़्यादा अंग्रेज लोग यहाँ पर अत्याचार कर रहे थे। भारत माता के पुत्रों पर अत्याचार किया जा रहा था। यहाँ की धरती, यहाँ की धरती दूसरे के अधीन थी। भारत माँ के पुत्र स्वतंत्र विचरण नहीं कर सकते थे, इसलिए कवि ने परतंत्रता को दर्शाते हुए मुखरित किया है कि भारत माता अपने ही घर में प्रवासिनी बनी हुई है। तो चौदह नंबर क्वेश्चन बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है, आप लोग इसको जरूर ध्यान से याद कर लीजिएगा। उसके बाद अब पंद्रह नंबर क्वेश्चन है कि बहादुर के चले जाने पर सबको पछतावा क्यों होता है? बहादुर के चले जाने पर सबको क्यों पछतावा होता है? पंद्रह सोलह क्वेश्चन बताएंगे, इससे ज़्यादा नहीं, बस आप लोग ध्यान से याद कर लीजिएगा सभी क्वेश्चन को। तो ध्यान रखिएगा कि बहादुर के चले जाने पर सबको पछतावा क्यों होता है, तो क्योंकि बहादुर सीधा साधा लड़का था और बहादुर इतना काम करता था कि उससे सबको आराम मिलता था। यानी कि एक छोटा सा लड़का था लेकिन काम बहुत ज़्यादा करता था, उससे सबको आराम मिलता था।
लोग उसे बेवजह मारते और गाली भी देते रहते थे तथा चोरी का इल्जाम लगा करके अपमानित भी किया करते थे और उसके चले जाने पर सबको अपनी भूल का एहसास हुआ, इसलिए सभी लोग बाद में पछतावा करते हैं। यानी कि बेवजह उसको पीटते थे, चोरी का इल्जाम भी लगा देते थे कि तुम पैसा चुराया है, इस वजह से मतलब सभी लोग उस पर बहुत ज़्यादा अत्याचार कर रहे थे। तो सभी लोगों को जब अत्याचार को देखने लगा बहादुर कि बहुत ज़्यादा अत्याचार अब हम पर होने लगा है, तो वह घर छोड़ करके ही भाग गया। और जब घर छोड़ करके चला गया तब सबको पछतावा हुआ कि हम बेकार उसको इतना तंग करते थे, इतना पीटते थे। तो उम्मीद करते हैं कि यह वाला क्वेश्चन यानी पंद्रह नंबर क्वेश्चन भी आप लोग समझ गए होंगे। अब उसके बाद सोलह नंबर क्वेश्चन है कि कवि को वृक्ष बूढ़ा चौकीदार क्यों लगता था? कवि को वृक्ष बूढ़ा चौकीदार क्यों लगता था? तो इसका जवाब होगा कि कवि ने एक वृक्ष के बहाने प्राचीन संस्कृति एवं पर्यावरण की रक्षा की चर्चा की है और वृक्ष मनुष्यता, पर्यावरण एवं सभ्यता की प्रहरी है। यह प्राचीन काल से मानव के लिए वरदान स्वरूप है, इसका पोषक है, रक्षक है और इन्हीं सभी बातों का चिंतन करते हुए कवि को वृक्ष बूढ़ा चौकीदार लगता था। तो यह वाला क्वेश्चन बहुत अधिक संभावना है कि पूछेगा, इसलिए आप लोग इसको ध्यान से याद कर लीजिएगा। अब उसके बाद लास्ट हम क्वेश्चन आपको बताते हैं कि कारक से आप क्या समझते हैं। तो कारक के बारे में आप लोग जानते होंगे कि संज्ञा या सर्वनाम के जिस रूप से वाक्य का संबंध किसी दूसरे शब्द के साथ जाना जाए उसे ही हम लोग कारक कहते हैं। जैसे राम ने रावण को बाण से मारा, यहाँ पर ने कारक हो गया, को कारक हो गया और से कारक हो गया। तो परिभाषा क्या कह रहा था कि संज्ञा या सर्वनाम के जिस रूप से वाक्य का संबंध किसी दूसरे शब्द के साथ जाना जाए उसे ही हम लोग क्या कहते हैं, तो कारक कहते हैं। अब कारक के आठ भेद होते हैं, आप लोग ध्यान रखिएगा। कारक के आठ भेद होते हैं, कारक के आठ भेद और सभी का चिन्ह भी आप लोग ध्यान रखिएगा। कर्ता ने कर्म को करण से संप्रदान के लिए, अपादान से संबंध का के की अधिकरण में पै पर और संबोधन हे हो अरे। यह जो कारक चिन्ह है ना, इसको आप लोग एकदम कंठस्थ याद कर लीजिए, क्योंकि आपके परीक्षा के लिए बहुत बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है। कर्ता ने कर्म को करण से संप्रदान के लिए, अपादान से संबंध का के की सम, अधिकरण में पै पर संबोधन हे हो अरे अजी। तो कारक और कारक के भेदों के बारे में आप लोग जबरदस्त रूप से याद कर लीजिएगा, क्योंकि बहुत ज़्यादा चांस है कि पूछेगा। और ऑब्जेक्टिव में तो इससे दो से तीन क्वेश्चन रहता है, ऑब्जेक्टिव में भी दो तीन क्वेश्चन रहता है, तो सब्जेक्टिव ऑब्जेक्टिव दोनों के लिए महत्वपूर्ण है। तो उम्मीद करते हैं कि आप लोग सारे क्वेश्चन को याद कर लेंगे। और यह जो सत्रह क्वेश्चन अभी हम आपको बताए, इसमें से बहुत सारे क्वेश्चन पूछे जाएंगे, तो आप लोग सभी क्वेश्चन को जरूर एकदम कंठस्थ करके जाइएगा। तो चलिए उम्मीद करते हैं कि यह वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होगा। इसमें से बहुत सारे क्वेश्चन पूछे जाएंगे और आप लोग लगातार कमेंट कर रहे थे कि सर सब्जेक्टिव क्वेश्चन का वीडियो लाइए, तो सब्जेक्टिव महत्वपूर्ण केस क्वेश्चन हम आपको बता दिए। अब आप लोगों की जिम्मेदारी है कि इसके पूरा कि इसे आप लोग पूरा रट करके जाते हैं कि नहीं जाते हैं।
पूरा आपको याद है कि नहीं याद है। तो चलिए उम्मीद करते हैं कि आप लोग भली भांति इस क्लास को समझ गए होंगे। तो चलिए फिर मिलते हैं हम आपसे अगले क्लास में अगले वीडियो में। जो स्टूडेंट अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं किए हैं तो फटाफट से लाइक कर दीजिए। अगर चैनल पर नए हैं तो जल्दी से आप लोग चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए ताकि आगे हम आपको पूरा हेल्प कर सकें। तो चलिए फिर मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद, धन्यवाद।